Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज का हमारा टॉपिक है Fisheries Management and Extesion. इसमें इंट्रोडक्शन, फिर concept of fisheries management, size of stocking ponds, fourth management of stocking ponds, water pH and soil test, selection of fishes, manuring of ponds, artificial feeds in ponds, natural feeds in ponds, control of vegetation, disease problem and cleaning of predatory fishes, repairing of chains and dom, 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 domes, significance of fisheries management, conclusion and reference. Introduction में हम लिखते हैं बढ़ती हुई आबादी पोषण बढ़ती हुई आबादी पोषण एवं पौष्टिक आहार की कमी को देखते हुए फिश कल्चर डिपेंड डिपार्टमेंट में फ़िश कल्चर को बढ़ावा दिया है तथा प्रोडक्शन को नई नई पद्धति अपनाकर फ़िश पालकों को ज़रूर जागरूक किया है, जिसके कारण आर्टिफिशियल रूप से पॉन्ड तैयार कर उसका मैनेजमेंट किया जाता है, जिससे अधिक से अधिक फ़िश का कल्चर कर पौष्टिक आहार उपलब्ध कराकर इनकम बढ़ाई जा सकती है एवं कुपोषण को दूर किया जा सकता है। अतः उन्नत ढंग से Fisheries Management के लिए स्टॉकिंग पॉन्ड मैनेजमेंट रख रखाव कर अधिक से अधिक संख्या में फ़िश का कल्चर किया जा सकता है। फिर है concept of fisheries management. Fish के अधिक से अधिक उत्पादन के लिए एवं विभिन्न विभिन्न आकार के फ़िश का कल्चर करने के लिए आर्टिफिशियल रूप से अलग अलग आकार के पॉन्ड का निर्माण करते हैं, जिनमें एडल्ट फ़िश के कल्चर करने के लिए स्टॉकिंग पॉन्ड का निर्माण किया जाता है, जिसमें रियरिंग पॉन्ड से निकाले गए फिंगरलिंग का कल्चर किया जाता है। फिंगरलिंग्स लगभग एक ईयर तक रखे जाते हैं, जब तक वे बाज़ार में बेचने योग्य अथवा एक किलोग्राम वेट के हो जाते हैं। साइज़ ऑफ स्टॉकिंग पॉन्ड, इस पॉन्ड का एरिया 0.1 से 2.0 हेक्टेयर एंड डीपिंग 1.5 टू 2.5 मीटर होती है। ये 12 मंथ वाटर से भरे रहते हैं। इस पॉन्ड्स में फिंगरलिंग्स को पूर्ण विकसित फिश बनने तक रखा जाता है। फ़िश का स्टॉक किया जाता है। सामान्यतः फिंगरलिंग 4 से 10 सेंटीमीटर लंबी उंगली के बराबर होती है। फिर management of stocking ponds, fish production, stocking pond के रख रखाव की आवश्यकता, फ़िश प्रोडक्शन के लिए फ़िश स्टॉकिंग पॉन्ड्स के रख रखाव की आवश्यकता होती है, जिसके लिए निम्नलिखित उपाय किए जाते हैं। फर्स्ट है water pH and soil test. Fish culture में पॉन्ड की सॉइल एंड वाटर का बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है, इसलिए मिट्टी या पानी के नमूने समग्र के परीक्षण के लिए विकासखंड अधिकारी के द्वारा या सीधे ज़िले के फिश कल्चर विभाग या भूमि परीक्षण प्रयोगशाला में भेजकर जाँच कर लेनी चाहिए। तब चूने की मात्रा ज़रूरत के अनुसार डालनी चाहिए। सामान्य फिश कल्चर के लिए वाटर का पीएच 6.5 टू 8.5 तथा सॉइल के लिए 7.5 टू 8.5 होना चाहिए तथा टेम्परेचर 20 से 29 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। चिकनी मिट्टी फिश कल्चर के लिए उपयुक्त होती है। रात में फिश यानों के प्लांट प्लैंकटन एक्स्ट्रा शोध लेने के के वाटर से सॉल्युबल CO2 gas की मात्रा बढ़ जाती है। यदि कंज्यूम कैल्शियम की कमी होगी तो इस गैस से बचने वाली सॉल्युबल कार्बनिक एसिड की मात्रा बढ़ जाएगी और वाटर तो एसिड युक्त हो जाएगा। यदि चूना पा चूना पानी में पड़ा हो तो दिन व रात में होने वाला यह रासायनिक परिवर्तन बुरा असर नहीं डाल पाएगा और फिश को हानि नहीं पहुंचाएगा। सेकेंड पेपर में कैल्शियम रहने से magnesium, potassium and sodium ion के विषैले इफ़ेक्ट कम हो जाते हैं। साथ ही चूने से पॉन्ड के रोगाणु और जीवाणु नष्ट होते हैं, बैक्टीरिया एंड वायरस खत्म हो जाते हैं। इसके अलावा चूना कार्बनिक सब्सटेंस की सड़न को बढ़ाता है, जिससे CO2 gas के साथ मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट बनती है। इससे तालाब की उर्वरक शक्ति बढ़ती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। फिर सिलेक्शन ऑफ फिशेस, पॉन्ड्स में कल्चर के लिए गुड फिश के फिशेस, इन फिशेस को माना जाता है जो सहयोगी स्वभाव की हों, कॉपरेट करें मतलब जो साथ में। कंपोसाइट फिशेस के मतलब की हों जो साल भर में शीघ्रता से बढ़ती हैं, जिनकी मांग मार्केट में अधिक हो, जिनका मार्केट में वैल्यू अधिक मिले, जिनके सीड आसानी से मिल जाए, वही फिशेस गुड कही जाती हैं जो फूड के लिए आपस में प्रतिस्पर्धा ना करें और और जिसमें मौसम के अचानक बदलाव के सहन करने की शक्ति हो और जिनका प्रजनन आसानी से कराया जा सक सके। इन सभी गुणों को ध्यान में रखकर देखा जाए तो भारत में पाई जाने वाली कॉमन फिशेस में यह सभी गुण बहुतायत से मिलते हैं। इसके अलावा कुछ एक एग्जॉटिक फिशेस से जैसे silver carp, grass carp and common carp में भी सारे गुण पाए जाते हैं। मैन्योरिंग ऑफ स्टॉक पॉन्ड्स, तालाब के पानी में केमिकल रिएक्शन के निरंतर होने के कारण पॉन्ड्स में पौष्टिक पदार्थों की कमी होती रहती है। इसलिए फिश की अधिक पैदावार के खाद या उर्वरक पदार्थ देकर पौष्टिक पदार्थों की कमी होती रहती है। इसलिए फिश की अधिक पैदावार के लिए खाद या उर्वरक पदार्थ देकर पौष्टिक पदार्थों की बढ़ोतरी करना जरूरी है। जैविक खाद का प्रयोग चूने के यूज़ के एक सप्ताह बाद करना चाहिए। फिश या सड़ी गोबर या बायोगैस स्लरी लुकिंग नेचर की दर से सूखे पौंड में मिला देना चाहिए। तत्पश्चात एक मीटर पानी भरकर पॉन्ड्स में छोड़ देना चाहिए और लगभग दो सप्ताह बाद फ़िश कल्चर स्टार्ट करना चाहिए। यदि समूह अंक लगभग उदासीन हो तो भी इसे एक सैलरी का प्रयोग ऊपर बताए गए अनुपात में दस बराबर मासिक किस्तों में बांट कर कर रखना चाहिए। इसके साथ chemical fertiliser urea 15 to six twenty kilogram month hectare and phosphate 20 से 25 किलोग्राम मंथ हेक्टेयर का यू प्रयोग भी लग भी लाभदायक है। इस प्रकार ईयरली उर्वरकों का यूज़ किया जाता है। कार्बनिक खाद गोबर 10 से 20 टन एक हेक्टेयर, अकार्बनिक खाद अमोनिया 250 किलोग्राम हेक्टेयर 740 kilogram hectare of ponds 40 kilogram hectare. Artificial ponds in artificial food in ponds. पानी में मिलने वाले नेचुरल फ़ूड को हम प्लैंकटन कहते हैं। यह फ़ूड कुछ दिनों तक फिशेस के पर्याप्त होता है, किंतु अधिक प्रोडक्शन के लिए अलग से इसके लिए चावल की भूसी तथा सरसों या मूंगफली की खली बराबर मात्रा में छानकर प्रतिदिन प्रायः प्रातःकाल प्रायः प्रातःकाल पॉन्ड्स के पानी में कई स्थानों पर रख देना चाहिए। फ़ूड को किसी डलिया या बर्तन में रख कर दिया जा सकता है। शीतकाल में मटर या मटर का छिलका या गोभी भी दिया जा सकता है। Natural food in ponds ponds में कई प्रकार के नेचुरल फ़ूड प्रेजेंट हो जाते हैं, जिससे प्लैंकटन के नाम से जानते हैं। यह प्लैंकटन प्रोटोजोअन्स, फंगी, एल्गी आदि प्रेजेंट होते हैं। प्लैंकटन दो टाइप के होते हैं, phytoplankton and zooplankton. Phytoplanktons plant वाले होते हैं, जूप्लैंकटन्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म या छोटे छोटे होते हैं जो पॉन्ड्स में नेचुरल प्रेजेंट होते हैं। Control of aquatic vegetation, fish culture ताल ताले पॉन्ड्स एंड एक्वाटिक में अनेक प्रकार के वाटर के प्लांट्स उग जाते हैं। यह अचानक प्लांट फ़िश को स्विमिंग में बाधा पहुंचाते हैं। यह पौधे कई प्रकार के होते हैं। वाटर सरफेस प्लांट, इस तरह के प्लांट में इस तरह के प्लांट में कमल, कुमुद, सिंघाड़ा आदि के प्लांट्स आते हैं। इनकी जड़ तो कीचड़ में होती है, लेकिन लचीले तने तथा डंठल की सहायता से इन प्लांट की पत्तियाँ और फूल आदि वाटर की ऊपरी लेयर पर स्विमिंग करते हैं। सेकंड, छिछले पानी के किनारे उगे पौधे प्लांट्स, इस, इस प्रकार के प्लांट्स छिछले पानी के किनारे पर अपने आप उग जाते हैं, जैसे घास, लताएँ, झाड़ियाँ आदि। एल्गी, कुछ प्लांट श्रेणी की एल्गी तथा फीते के समान एल्गी पूरे वाटर में फैल जाती है, जिससे पानी रंगीन सा हो जाता है और दुर्गंध आने लगती है। ऊपर बताए गए पानी के प्लांट्स के कारण फिशेस के चलने फिरने तैरने में बाधा होती है। इन प्लांट्स में तरह तरह के हानिकारक कीड़े, जीव जंतु छिपे रहते हैं जो फिशेस को हानि पहुंचाते हैं। इतना ही नहीं, यह प्लांट पॉन्ड्स के वाटर एवं तलहटी में मिलने वाले पोषक तत्वों का शोषण करते हैं और इन फिशेस को पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं। इसके अलावा यह प्लांट्स सूर्य के लाइट को वाटर के भीतर तक नहीं जाने देते। इससे प्लवक की उत्पत्ति में कमी हो जाती है और जाल चलाने में बाधा पड़ती है। इन पौधों को समय समय पर निकाल कर नष्ट कर देना चाहिए। पौधे को नष्ट करने का काम केमिकल मेथड से अमीनो गैस आदि के द्वारा भी किया जा सकता है। पॉन्ड से अवांछनीय फिशेस को हटाने के लिए पॉन्ड को सुखा लेना चाहिए। यदि सुखाना संभव ना हो तो नेट के द्वारा यह फिशेस खाने वाली फ़िश दूसरी, जिनको खाने वाली फिशेस या दोनों प्रकार की फिशेस हानिकारक है, उन्हें हटा देना चाहिए। Disease problem and cleaning of predatory fish. Fishes में ज़्यादातर बैक्टीरिया, वायरस एंड प्रेडिएटरी के कारण तरह तरह की घातक और प्राणलेवा डिसीज़ हो जाती है, जिससे फिशेज मर जाती हैं और कल्चर वालों की बड़ी लॉस होती है। इन डिसीज़ का विवरण नीचे दिया गया है। इन डिसीज़ के मैं आपको नाम बता देती हूँ। टेल एंड फ़िश का गलना, effect of checks, effect of fungi, fungi में महामारी का प्रभाव। डिसीज़ हम पहले पढ़ चुके थे इसलिए मैंने पूरा नहीं बताया आपको। फिर प्रेडिएटरी फिशेस, फिशेस के अनेक पैरासिटिक हैं, जैसे फिशेस के जू ये जूती कहते हैं। ये पारदर्शी चपटा जीव होता है जो फिशेस के कोमल भागों की जड़ें तथा हाई पार्ट में चिपकी रहती है। यह फ़िश का ब्लड चूसती है और रेड स्पॉट छोड़ जाती है तथा फ़िश सूख जाती है और सुस्त हो जाती है। फ़िश बार बार पॉन्ड्स के डैम में बॉडी को रगड़ती है। जैसे स्थिति इस रोग के ट्रीटमेंट के लिए पॉन्ड्स में केम केमिशियन पाउडर इस डे पर तीन चार बार डालना चाहिए। फिर deficiency of O two, O two की कमी के लिए भिन्न भिन्न मैनेजमेंट करना चाहिए। पॉन्ड्स के आधे या चौथाई पार्ट वाटर को चेंज करते हैं। बुझा हुआ चूना हंड्रेड किलोग्राम हेक्टेयर की दर से डालते हैं। ओ टू की कमी ग्रीन प्लांट्स की अधिकता या कमी के कारण हो सकती है, इसलिए यदि वाटर का कलर बहुत ही ग्रीन हो तो उसमें खाद और फिश को खाना तुरंत बंद कर देते हैं। फिर विषैली गैस के कारण कभी कभी पुराने पॉन्ड्स में विषैली गैस जैसे एच टू एस, अमोनिया के नकल से फ़िश मर जाती है और पॉन्ड्स को सॉइल से एग जैसी स्मेल आती है। ऐसे समय में पॉन्ड्स को सुखाकर तलहटी की थोड़ी सी मिट्टी बाहर निकाल देनी चाहिए। बाद में इसे फिर से फ़िश कल्चर के लिए यूज़ में ला सकते हैं। Preparing of channels and dams, dam में वाटर लेवल बनाए रखने के लिए वाटर आपूर्ति एवं निकासी आवश्यक है, इसलिए समय समय पर इसकी मरम्मत होनी चाहिए। Significance of stocking ponds, stocking ponds में इस प्रकार का मैनेजमेंट कर फिश कल्चर किया जाए। दस मंथ में फिशेस सेवन टू फिफ्टी ग्राम से लेकर एक किलोग्राम तक हो जाती हैं। इस प्रकार एक हेक्टेयर वाटर एरिया से तीन थाउजेंड से चार थाउजेंड तक फ़िश प्राप्त हो जाती है, जिसका मूल्य एक लाख से पचहत्तर थाउजेंड तक हो जाता है। फ़िश को शहर तक सुरक्षित ढंग से ले जाने के लिए फ़िश को टोकरियों में आइस सॉल्ट लगाकर ताकि वे ठीक हालत में शहर की मंडी तक पहुँच सकें, उन्हें पहुंचाई जाती है। कंक्लूज़न, देश के सामाजिक तथा आर्थिक विकास में फ़िश एरिया महत्वपूर्ण खाद्य आपूर्ति बढ़ाए, रोज़गार के अवसर प्रदान करे, पौष्टिक स्तर में ग्रोथ तथा विदेशी मुद्रा अर्जित करने में फ़िश इंडस्ट्री इंपॉर्टेंट है। इसमें प्रोटेक्शन और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए अनेक कल्याणकारी योजनाएँ उपलब्ध है। Reference fish biology and fisheries by S S Khanna, fish farming by S K Agarwal और text book of zoology by S K Kulshreshtha, fish culture by Rajendra Tiwari. Thank you for watching. Like, comment, share and subscribe.